हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel BR agri study में। दोस्तों आज हम लेकर के आए हैं Bihar block agriculture officer exam के लिए मैराथन क्लास, जिसमें हम कवर करेंगे agriculture से रिलेटेड 1000 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन सभी राज्यों की परीक्षाओं में आए हुए क्वेश्चंस हैं, जो कि Bihar block agriculture officer exam के लिए बहुत ही हेल्प करने वाले हैं। हम 50 क्वेश्चन पर डे कवर करेंगे, एक दिन में 50 क्वेश्चन कवर करेंगे, धीरे धीरे 1000 की जो सीरीज है उसको हम कंप्लीट करेंगे। ओके, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, भारत की औसत फसल चक्र गहनता कितनी प्रतिशत है वर्तमान में? ठीक है, तो आईपीएससी 1999 में पूछा गया क्वेश्चन है। 10, दूसरा है वो 155, तीसरा है 200 और फोर्थ है 138। तो इसका राइट आंसर है डी, ऑप्शन डी 138%। ओके, अगला क्वेश्चन है, संसार में किस फसल का उत्पादन तथा क्षेत्रफल सर्वाधिक है? ऑप्शन ए गेहूं, ऑप्शन बी धान, ऑप्शन सी आलू, ऑप्शन डी मक्का। तो इसका राइट आंसर है धान, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, मक्का की पत्तियों के शीर्ष का सफेद होना सूचक है, किसका सूचक है? किस डेफिस, किस न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी का सूचक है? ओके, ऑप्शन ए एफ ई की कमी, ऑप्शन बी जेड एन की कमी, option N, option C N की कमी, ऑप्शन डी एम एन की कमी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है जिंक की कमी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, सर्वाधिक कार्बोहाइड्रेट किस खाद्यान्न में पाया जाता है? I S 2001 का क्वेश्चन है, ये पूछा गया है I S में। तो इसका ऑप्शन है, पहला है ए गेहूं, बी चावल, सी मक्का एंड डी ज्वार। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी मक्का। ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव, अन्न भंडारण हेतु अन्न की कमी की कितनी प्रतिशत मात्रा की संस्तुति की गई है? ठीक है, जब हम किसी ग्रेन का स्टोरेज करते हैं तो उसमें जो मॉइस्चर कंटेंट है वो कितना प्रतिशत होना चाहिए। ओके, तो ऑप्शन है, ऑप्शन ए 8 से कम, ऑप्शन बी 12 से कम, ऑप्शन सी 14 से कम, ऑप्शन डी 10 से कम। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 12 से कम। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं, दलहन का सर्वाधिक उपभोक्ता राष्ट्र कौन सा है? ठीक है, जो जितनी भी हमारी दलहन है वो कौन सा देश जो है सबसे ज़्यादा उपभोक्ता है? तो option A Bharat, option B रूस, ऑप्शन सी चीन, ऑप्शन डी यूएसए। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है भारत, ऑप्शन ए। भारत में सबसे ज़्यादा दाल का कंजप्शन किया जाता है। अब क्वेश्चन नंबर सेवन, विश्व में कपास का सर्वाधिक क्षेत्रफल पाया जाता है, ठीक है, तो विश्व में सबसे ज़्यादा सर्वाधिक क्षेत्रफल कहाँ पाया जाता है? ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए चीन, ऑप्शन बी रूस, option C Bharat, option D USA. तो इसका राइट आंसर है option C Bharat. Question number eight, curing की प्रक्रिया किस फसल में संपन्न की जाती है? क्यूरिंग एक प्रोसेस होता है, वो किस फसल में की जाती है? तो ऑप्शन ए कपास, ऑप्शन बी तंबाकू, option D option C jute, option D चाय। तो इसका राइट आंसर है तंबाकू। क्यूरिंग क्रिया जो है तंबाकू में की जाती है। अगला क्वेश्चन है, गन्ने के रस में समग्र ठोस पदार्थ के प्रतिशत को क्या कहा जाता है? ठीक है, I S उन्नीस सौ निन्यानवे में क्वेश्चन पूछा गया है। तो गन्ने में जो ठोस पदार्थ होता है उसके प्रतिशत को क्या कहते हैं हम? शुगर इंडेक्स कहते हैं, ब्रिक्स कहते हैं, सुक्रोडाई सुक्रोजाइड इंडेक्स कहते हैं, सुक्रोज इंडेक्स कहते हैं, या कोई नहीं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी ब्रिक्स। ठीक है, ब्रिक्स। क्वेश्चन नंबर टेन, आयरन की सर्वाधिक मात्रा किसमें पाई जाती है? यूपीपीसीएस 2001 में पूछा गया ये क्वेश्चन है। तो ऑप्शन ए सेब, ऑप्शन बी आंवला, ऑप्शन सी लीची, ऑप्शन डी अनानास। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए सेब। अगला क्वेश्चन है, थायमीन की सर्वाधिक मात्रा वाला फल कौन सा है? थायमीन मतलब विटामिन बी वन, तो सबसे ज़्यादा किस फल में पाया जाता है? तो ऑप्शन ए काजू, ऑप्शन बी अखरोट, ऑप्शन सी बादाम, ऑप्शन डी बेल। तो इसका राइट आंसर है काजू। ओके, काजू में सबसे ज़्यादा थायमीन पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, चाय का जन्म स्थान कहाँ है? Option A Bharat, option B England, option C चीन, ऑप्शन डी अफ्रीका। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, सबको पता है चीन। चीन चाय का ओरिजिन है। I S 2001 का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, नारियल उत्पादक राष्ट्रों में भारत का कौन सा स्थान है? I S 2009 में पूछा गया ये क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन है प्रथम, second, third, third, second and fourth, चौथा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए प्रथम। अगला क्वेश्चन है, सूर्यमुखी का जन्मस्थान कहाँ है? ए आर एस दो उन्नीस सौ निन्यानवे का क्वेश्चन है ये। ऑप्शन ए दक्षिण अमेरिका, ऑप्शन बी उत्तरी अमेरिका, ऑप्शन सी चीन, ऑप्शन डी पश्चिमी एशिया। तो इसका राइट आंसर है उत्तरी अमेरिका। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित प्रश्नों पर विचार कीजिए। ठीक है, तो देश में तिलहन की मांग को पूरा करने के लिए भारत अभी भी आयात पर निर्भर करता है, क्योंकि क्या कारण है जो भारत अभी आयात पर जो है तिलहन की चीज़ों में आयात करता है। तो पहला ऑप्शन है किसान अन्य खाद्यान्नों में के पैदा करने को अधिमान देते हैं जिनकी समर्थन कीमतें अधिक लाभकारी हैं, राइट ऑप्शन है। तिलहन की फसलों की पैदावार अधिकांशतः वर्षा पर निर्भर करती है, ये भी सही है। पेड़ों की पेड़ों से उत्पन्न बीजों तथा चावल चोकर से तेल निकालने की प्रक्रियाओं को अभी प्रयोग में नहीं लाया गया है, ये गलत है, ऑप्शन रॉन्ग ऑप्शन है। तिलहन की फसल को पैदा करने की अपेक्षा तिलहन का आयात बहुत सस्ता है, गलत। ठीक है, तो पहला और दूसरा ऑप्शन सही है। ऑप्शन मतलब जो हमारा option A first and second, option B one two three, option C three and four, option D one two three four. ठीक है, तो ये जो है हमारा ऑप्शन पहला फर्स्ट और सेकंड फॉलो करता है। ओके, अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजों द्वारा सर्वप्रथम कहवा बागान लाए गए थे, किसके द्वारा जो है कहवा के बागान लाए गए थे? ऑप्शन ए चिकमंगलूर जनपद में, ऑप्शन बी कुर्ग जनपद में, ऑप्शन सी नीलगिरी जनपद में, ऑप्शन डी वायनाड जनपद में। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है चिकमंगलूर जनपद में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे, केंद्रीय धान संस्थान कटक के वैज्ञानिकों द्वारा विश्व का प्रथम अत्युत्तम धान का नामकरण हुआ है। यूपीपीएससी 2004 का क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है। तो option A Anushree, option B Chandni, K चार सौ दो एंड ऑप्शन डी लूनीश्री। तो इसका राइट आंसर है लूनीश्री, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, रोजमर्रा के इस्तेमाल में लाए जाने वाले निम्न में से कौन पौधे का फल फल भाग है? तो ऑप्शन ए सौंफ, ऑप्शन बी सदाबहार, ऑप्शन सी सतावर, ऑप्शन डी खस। तो इसका राइट आंसर है सौंफ, option A. Question number nineteen, canola मानव उपयोग के लिए उगाई गई विशिष्ट प्रकार की तिलहन फसलों की कीमतों को निर्दिष्ट करता है। इन किस्मों की अपे किस्मों की प्रमुख विशेषता क्या है? ठीक है, इनके बीजों में तेल की मात्रा अत्यधिक अत्यधिक उच्च होती है। इसके तेल में असंतृप्त वसा अम्लों की प्रचुरता होती है। इसके तेल में तेल में शेल्फ आयु लंबी होती है। इसके तेल में एरुसिक अम्ल अम्ल बहुत कम मात्रा में होता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, इसके तेल में एरुसिक अम्ल की बहुत कम मात्रा होती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बीस पे। तो निम्नलिखित में से कौन सा एक पौष्टिक कैल्शियम का एक अच्छा स्रोत नहीं है? ठीक है, कौन सा ऑप्शन है जिसमें कैल्शियम का एक अच्छा स्रोत नहीं है? तो पहला ऑप्शन है चावल, ऑप्शन बी रागी, ऑप्शन सी मलाई उतारा हुआ दूध, ऑप्शन डी अंडा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए चावल।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, सर्वाधिक विटामिन ए किसमें पाया जाता है? यूपीपीसीएस 2003 का क्वेश्चन है, तो सभी को पता होगा। ऑप्शन ए पके हुए आम के फल में, गाजर की जड़ों में, पके हुए पपीते के फल में, पके हुए टमाटर के फल में। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा जो विटामिन ए होता है वो पके आम में होता है। ठीक है, याद रखना, सबसे ज़्यादा highest vitamin A ripe mango में होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न अधोभूमि उत्पादित सब्जियों की कौन सी एक रूपांतरित जड़ है? ठीक है, रूपांतरित जड़ को पहचानना है यहाँ पे। ऑप्शन ए आलू, ऑप्शन बी शकरकंद, ऑप्शन सी बंडा, ऑप्शन डी जिमीकंद। तो इसका राइट आंसर है शकरकंद। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस फसल का विश्व में सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है? ठीक है, ऑप्शन ए आम, ऑप्शन बी टमाटर, ऑप्शन सी आलू, ऑप्शन डी अंगूर। तो इसका राइट आंसर है अंगूर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, निम्नलिखित में से किस सब्जी में सर्वाधिक कैल्शियम तत्व पाया जाता है? तो ऑप्शन ए प्याज, ऑप्शन बी मेथी, ऑप्शन सी लोबिया, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है मेथी, जो कि सर्वाधिक कैल्शियम तत्व पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, सस्य स्वरूप को प्रभावित करने वाला सर्वाधिक महत्वपूर्ण पहलू है। तो पहला ऑप्शन है सामाजिक सोच विचार, ऑप्शन बी आर्थिक सोच विचार, राजनीतिक सोच विचार एंड भौगोलिक सोच विचार। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी भौगोलिक सोच विचार। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, भारत में किसके आने से यहाँ मक्के की फसल आई? ठीक है, तो पहला ऑप्शन है डच यात्री, ऑप्शन बी अंग्रेज, ऑप्शन सी फ्रांसीसी, ऑप्शन डी पुर्तगाली। तो इसका राइट आंसर है पुर्तगाली। ठीक है, पुर्तगाली जो है अपने साथ मक्के की फसल को लाए थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, पके हुए अंगूरों में क्या होता है? तो option A fructose, option B sucrose, option C galactose, option D glucose. तो इसका राइट आंसर है ग्लूकोज। पके हुए अंगूरों में ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा होती है। Question number twenty eight, one वर्ग किलोमीटर में कितने हेक्टेयर होते हैं? एक वर्ग किलोमीटर में कितने हेक्टेयर होते हैं? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दस, ऑप्शन सी हंड्रेड, ऑप्शन डी एक हज़ार। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी हंड्रेड हेक्टेयर। एक वर्ग किलोमीटर में हंड्रेड हेक्टेयर होते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, सेब की सुगंध मुख्यतः निम्नलिखित में से किस एक के कारण आती है? तो option A formalin, option B benzene, option C malic अम्ल और ऑप्शन डी बेंजल्डिहाइड। ठीक है, तो ये S S C C P O दो हज़ार सात का क्वेश्चन है। तो इसका राइट ऑप्शन है मैलिक अम्ल। ठीक है, जिसमें जो है उसमें सुगंध आती है मैलिक अम्ल की वजह से। क्वेश्चन नंबर थर्टी देख लेते हैं, छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? तो option A vitamin A, option C vitamin, option B vitamin C, option D vitamin, option C vitamin D, option D vitamin E. तो इसका राइट आंसर है vitamin C. Question number thirty one, महाधान सुपर राइस विकसित किया किसने? महाधान सुपर राइस को विकसित किया तो option A M S Swaminathan, option B G S Khusne, option C Norman E Borlaug ने, या ऑप्शन डी पी के गुप्ता ने। तो इसका राइट आंसर है जी एस खुसने, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, खाद्य एवं कृषि संगठन एफ ए ओ की स्थापना कब और कहाँ हुई थी? ठीक है, एफ ए ओ की स्थापना कहाँ हुई थी? ऑप्शन देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है 1945 रोम, ऑप्शन बी उन्नीस सौ सैंतालीस जेनेवा, ऑप्शन सी उन्नीस सौ बावन पूसा नई दिल्ली, या ऑप्शन डी 1943 नीदरलैंड। तो इसका राइट आंसर है 1945 रोम। क्वेश्चन नंबर 34, फल तथा सब्जी प्रसंस्करण उद्योग की स्थापना कब की गई थी? तो ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए 1 जनवरी 1990, ऑप्शन बी 1 जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे, ऑप्शन सी 1 जनवरी उन्नीस सौ बानवे, ऑप्शन डी 1 जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे। तो इसका राइट आंसर है 1 जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 35, भारत का कौन सा राज्य फलों का सर्वाधिक उत्पादन करता है? ठीक है, कौन सा राज्य है जो सबसे ज़्यादा फलों का उत्पादन करता है? तो option A Gujarat, option B Andhra Pradesh, option C Uttar Pradesh, option D Maharashtra. तो इसका राइट आंसर है Andhra Pradesh, option B Andhra Pradesh. Okay, question number 36 देख लेते हैं। सिट्रस फलों में लगने वाली हानिकारक विषाणु जनित बीमारी कौन सी है? ठीक है, तो इसका ऑप्शन है ऑप्शन ए हरितन, option B tristeza, option C citrus canker, option D उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर है ट्रिस्टेजा। ठीक है, ट्रिस्टेजा ये जो है डिफिशिएंसी ऑफ जिंक, जिंक की कमी से भी ये हो सकता है। क्वेश्चन नंबर 37, विश्व के फलोत्पादन में भारत का योगदान क्या है? तो ऑप्शन ए 20%, option B 15%, option C 13%, option D 25%। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी 13%। Question number 38, potassium metabisulphite का प्रयोग निम्न में से किसमें किया जाता है? ऑप्शन ए गहरे हरे वाले पेय पदार्थों में, ऑप्शन बी हल्के रंग वाले पेय पदार्थों में, ऑप्शन सी हल्के एवं गहरे रंग वाले पेय पदार्थों में, या ऑप्शन डी उपरोक्त में से किसी में भी नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी हर हल्के रंग वाले पेय पदार्थों में। क्वेश्चन नंबर 39 देख लेते हैं। केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण तकनीकी अनुसंधान भारत में किस राज्य में स्थित है? Option A Lucknow Uttar Pradesh, option B Pusa New Delhi, option C Gurgaon Haryana, option D Mysore Karnataka. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी मैसूर कर्नाटका।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी, खाद्य प्रसंस्करण के जनक कहलाते हैं। Option A Louis Louis Pasteur, option B Nicolas Appert, option C Thomas Saddington, option D William Underwood. तो इसका राइट आंसर है option B Nicolas Appert. Okay, question number forty one, sterilisation प्रक्रिया अपनाते हैं। ऑप्शन ए फलों में, ऑप्शन बी सब्जियों में, ऑप्शन सी फूलों में, ऑप्शन डी बागानी फसलों में। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी सब्जियों में। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, जेली में पानी की उपयुक्त मात्रा होनी चाहिए। जेली में जो मॉइस्चर कंटेंट है कितनी रहनी चाहिए? तो ऑप्शन ए बीस से पच्चीस परसेंट, ऑप्शन बी तीस से अड़तीस परसेंट, ऑप्शन सी चालीस से बयालीस परसेंट, ऑप्शन डी पचास से पचपन परसेंट। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी तीस से अड़तीस परसेंट। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, कैंकर रोग किस फसल की चिंताजनक समस्या है? ऑप्शन ए संतरा, option B lime, option C खट्टा नींबू, ऑप्शन डी चकोतरा। तो इसका राइट आंसर है नींबू, लाइम। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, निम्नलिखित में से किसमें ब्लांचिंग क्रिया की जाती है? ऑप्शन ए फलों में, ऑप्शन बी सब्जियों में, ऑप्शन सी ए बी दोनों में, या उपरोक्त में से किसी में भी नहीं। तो इसका राइट आंसर है सब्जियों में। Question number forty four, forty five, कौशल किस फसल की उन्नत प्रजाति है? कौशल वैरायटी है वो किस फसल की है? ऑप्शन ए चना, ऑप्शन बी कपास, ऑप्शन सी मूंगफली, ऑप्शन डी गेहूँ। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी मूंगफली। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, हरित क्रांति के फलस्वरूप गेहूँ का प्रति एकड़ उत्पादन का रिकॉर्ड अंक था। यूपीपीसीएस 2003 का क्वेश्चन है। तो ऑप्शन ए पंद्रह सौ किग्रा, ऑप्शन बी दो हज़ार किग्रा, ऑप्शन सी बाईस सौ बाईस के जी, ऑप्शन डी तीन हज़ार किग्रा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी बाईस सौ बाईस किग्रा। फोर्टी सेवन क्वेश्चन नंबर, दक्षिण भारत में उच्च कृषि उत्पादकता का क्षेत्र पाया जाता है। यूपीपीसीएस 2004 का क्वेश्चन है। ऑप्शन ए केरल तट में, ऑप्शन बी तमिलनाडु तट में, option C Telangana, option D Vidarbha में। तो इसका राइट आंसर है तमिलनाडु तट। Question number forty, question number forty four, microni गेहूँ किस उपयुक्त किन परिस्थितियों में है? तो ऑप्शन ए अत्यंत सिंचित परिस्थितियों में, ऑप्शन बी विलंब से बोने के लिए, ऑप्शन सी असिंचित परिस्थितियों के लिए, या उपयुक्त में से किसी के लिए नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी असिंचित परिस्थितियों के लिए।
क्वेश्चन नंबर 49, केले का वृक्ष का प्रसारण किस विधि द्वारा करते हैं? तो option A crown, option B short suckers या वाटर सकर्स, या ऑप्शन सी बंडिंग, या ऑप्शन डी वाटर विस्तार या वाटर सकर्स। तो इसका राइट आंसर है short suckers, option B. Question number 50, अखरोट में कुल वसा प्रतिशत होता है, ठीक है, फैट कंटेंट कितना होता है अखरोट में? तो ऑप्शन ए 69.8% या ऑप्शन बी 84.4% या ऑप्शन सी 64.4% या ऑप्शन डी 68.4%। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी 64.4%। क्वेश्चन नंबर 51 जो कि लास्ट क्वेश्चन है, फलों का फटना किस फल की एक महत्वपूर्ण समस्या है? तो ऑप्शन ए लीची, ऑप्शन बी बेर, option C cherry, option D उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। ठीक है, तो ये था आज का हमारा सेशन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो हम पर डे 50 क्वेश्चन कवर करेंगे पर डे जो है, इसके आगे का हम कल कंटिन्यू करते हैं। ठीक है, तो ये वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।